स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं SENTENCE के विषय में, और SENTENCE के विषय में ये देखेंगे। सबसे पहले इस SENTENCE का मीन्स क्या होता है, वाक्य होता है, और SENTENCE का निर्माण जो होता है इसके विषय में हम आपको बताते हैं। स्टार्टिंग जो अंग्रेजी ग्रामर हम लोग करते हैं उसमें सबसे पहले ए से लेकर के जेड तक 26 लेटर्स होते हैं। यानी स्टार्टिंग अगर हम अंग्रेजी की करें तो लेटर को सबसे पहले समझना होगा, और लेटर के बाद कई लेटर को मिला देने के बाद, जैसे अगर हम बात करें आपको, जैसे ए है और टी मिला दिए तो यह ए टी क्या हो गया, एक ये ए अकेला इंडिविजुअल लेटर है, टी क्या है, एक इंडिविजुअल लेटर है। लेकिन अगर ए और टी को हम मिला देते हैं तो क्या बन जाता है, एट। एट मीन्स क्या होता है, पर होता है, एक वर्ड बन जाता है। जैसे सी अभी अकेला है, ए अकेला है और टी अकेला है, अगर तीनों को मिला दिया जाए तो क्या बन जाएगा, सी ए टी, कैट बन जाएगा। और कैट क्या है, एक वर्ड है, लेकिन सी अकेला क्या है, एक लेटर है, ए क्या है, अकेला एक लेटर है, टी क्या है, एक लेटर है। यानी हम यह कह सकते हैं कोई भी वर्ड्स जो बनता है कई लेटर के मिलने से बनता है, यानी group of letter is called words कह सकते हैं हम, नहीं कह सकते हैं। और वर्ड्स के विषय में हम लोग पढ़ रहे हैं, जैसे words, all the words, all the words are classified into eight groups, you know, आठ ग्रुप्स होते हैं। जैसे हम कह सकते हैं नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, वर्ब है, एडवर्ब है, एड, उसके बाद प्रीपोजिशन, कंजक्शन, इंटरजेक्शन। ये आठ जो है आपको पूरे अंग्रेजी ग्रामर, आप जो अंग्रेजी ग्रामर या इंग्लिश का कोई भी बुक्स देखते हैं उनमें आठ ही तरह के शब्द लिखे हुए रहते हैं। तो लेटर से क्या बनता है, वर्ड्स बनता है। और कई तरह मतलब ग्रुप ऑफ वर्ड्स, यानी बहुत सारे वर्ड्स को एक साथ मिला दिया जाए तो वह SENTENCE का निर्माण कर लेता है। और फिर कई SENTENCE को जब मिलाते हैं पैराग्राफ बन जाता है, और पैराग्राफ से फिर पेज बन जाता है, और पेज से कई पेज को मिलाने से एक बुक बन जाता है। तो यहाँ जो हम पढ़ने जा रहे हैं केवल SENTENCE के विषय में पढ़ने जा रहे हैं, और एक वीडियो आपको मिलेगा केवल लेटर का, फिर वर्ड्स के विषय में अलग-अलग पढ़ना पड़ेगा आपको, जैसे नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, फिर उनके यूज, कॉमन एरर, उस पर किस तरह का हम कॉमन एरर उसको बनाएंगे, भिन्न-भिन्न तरह का जो उसके उससे रिलेटेड वर्ड्स हैं उनकी अंडरस्टैंडिंग, जैसे सम का उपयोग कहाँ करेंगे, फ्यू का उपयोग कहाँ करेंगे, इन सब चीज़ के विषय में हम लोग अलग-अलग वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में हम लोग SENTENCE की बात करते हैं, इसलिए SENTENCE हम लोग इसको जानें। सबसे पहले SENTENCE है क्या, क्वेश्चन उठता है कि SENTENCE है क्या। तो SENTENCE क्या है, एक group of words that shows complete meaning sense, है ना, जो क्या दिखाता है, कंप्लीट मीनिंग सेंस दिखाता है। तो इसे ही हम क्या कहते हैं, SENTENCE कहते हैं। जैसे हम आपको बात करते हैं SENTENCE की बात करें तो SENTENCE के लिए नीड किस चीज़ की होती है, किस किस चीज़ के लिए किस किस एलिमेंट की नीड होती है। तो सबसे पहले हम आपको अगर बताएं कि SENTENCE के लिए ग्रुप ऑफ वर्ड्स चाहिए तो ग्रुप ऑफ वर्ड्स की नीड होगी। उसके बाद हम कह रहे थे कि कंप्लीट मीनिंग यानी अरेंजमेंट, इसके बाद जो है दूसरा पॉइंट्स जो है हम देखें तो अरेंजमेंट है। आपके मन में ये प्रश्न उठता होगा, ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो आप समझ गए कि कई वर्ड्स मतलब एक साथ जो है दो से दो या दो से अधिक वर्ड्स होने चाहिए।
जब हम SENTENCE का निर्माण कर सकते हैं। उसके बाद क्या है, अरेंजमेंट चाहिए। अरेंजमेंट, अरेंजमेंट क्या होता है कि अरेंजमेंट आपको हम उसके अरेंजमेंट बताएंगे। जैसे कोई भी SENTENCE का अरेंजमेंट, हिंदी की अगर बात करें तो हिंदी की अरेंजमेंट की अगर बात करें, SENTENCE है और SENTENCE की हिंदी के अरेंजमेंट करें, जैसे है लिखा हुआ राम एक पत्र लिखता है, तो राम क्या है यहाँ सब्जेक्ट है, और एक नहीं यहाँ पत्र क्या है ऑब्जेक्ट है, और लिखना क्या है वर्ब है। तो हिंदी की अरेंजमेंट की बात करें तो पहले सब्जेक्ट होता, फिर ऑब्जेक्ट, उनके बाद क्या होता है वर्ब होता है। लेकिन इंग्लिश के अरेंजमेंट की अगर बात करते हैं तो सबसे पहले क्या होता है सब्जेक्ट होता है, उनके बाद वर्ब होता है, उनके बाद ऑब्जेक्ट होता है। जैसे अगर इसी को देखें, राम एक पत्र लिखता है, इंग्लिश लिखें उसका क्या होगा, राम राइट्स ए लेटर होगा, होगा कि नहीं। अगर राम राइट्स ए लेटर होता तो पहले तो सब्जेक्ट लिख रहे हैं ना हम, पहले क्या लिख रहे हैं सब्जेक्ट लिख रहे हैं, उनके बाद क्या लिख रहे हैं वर्ब लिख रहे हैं, और लास्ट में हम क्या लिखते हैं ऑब्जेक्ट लिखते हैं। तो राम राइट्स ए लेटर यानी सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट, इनके बाद हम लोग इस तरह से पढ़ते हैं, ठीक है। तो इन इस तरह से हम देख रहे हैं कि हिंदी के स्ट्रक्चर से हिंदी के जो SENTENCE होते हैं इसमें सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट और वर्ब होता है। उसके बाद अंग्रेजी के जो अरेंजमेंट होता है SENTENCE का वो सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट होता है। तो इस तरह से आपने ये देखा कि जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो चाहिए ही चाहिए। देखिए ना इस वर्ड्स में ही देखिए, इस SENTENCE में ही देख लीजिए। तो इस SENTENCE में हम देख रहे हैं कि क्या लिखा हुआ राम राइट्स ए लेटर लिखा हुआ, राम राइट्स ए लेटर। तो आपको देखिए क्या सब है नीड इसमें, देखिए तो वर्ड्स तो है इसमें एक दो तीन चार वर्ड्स हैं, इसमें कितने वर्ड्स हैं, चार वर्ड्स हैं। तो अब हम ये कह सकते हैं अगर ये चार वर्ड्स इसके अंदर है तो ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो है। अब इसका क्या है अरेंजमेंट, क्या है अरेंजमेंट क्या है, तो अंग्रेजी में पहले सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा, ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट भी है इसमें। लेकिन उनके बाद क्या है का इसका मीनिंग, मीनिंग भी होना चाहिए। अरेंजमेंट हो गया, मीनिंग देखते हैं, राम पत्र एक पत्र लिखता है तो मीनिंग भी निकल रहा है और सेंस भी देता है, इसलिए यह SENTENCE क्या है SENTENCE के रूप में है। लेकिन अगर हम इस SENTENCE की बात करें, जैसे हमने लिखा हुआ है सूर्य ठंडा होता है, तो सूर्य ठंडा होता है तो अगर देखें तो सन is called, अंग्रेजी में क्या होगा सन is called, और सन इसमें देखिए तो आपको सब्जेक्ट भी दिया गया है, वर्ब भी दिया है, ऑब्जेक्ट भी, यानी सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट के रूप में कॉल्ड को हम देख रहे हैं, लेकिन कॉल्ड ऑब्जेक्ट के रूप में नहीं है, लेकिन यहाँ हम ऑब्जेक्ट के रूप में देखने चा-, देख, देख रहे हैं। देखिए तो ये सब्जेक्ट उसके बाद वर्ब है, अरेंजमेंट इनका ठीक है, और अगर अरेंजमेंट ठीक है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, मीनिंग भी यह दे रहा है, सूर्य ठंडा है, मीनिंग भी दे रहा है, लेकिन सेंस नहीं दे रहा है, अतः यह सब्जेक्ट यह SENTENCE नहीं हो सकता, इसलिए इसे हम SENTENCE के श्रेणी में नहीं रखेंगे, क्योंकि यह सेंस नहीं दे रहा है। मीनिंग तो है सूर्य ठंडा है, लेकिन क्या है यह सूर्य ठंडा नहीं होता, यह यूनिवर्सल ट्रूथ है कि सर्वमान्य है कि वो क्या है कि सूर्य गर्म होता है, सन is hot होता है। तो ये SENTENCE आपको सर्वमान्य होगा, सन is hot, सूर्य गर्म है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, और ये जो है ये जो दिया गया ये अरेंजमेंट है, ये जी जो दिया इसका मतलब ग्रुप है, यानी ग्रुप ऑफ वर्ड्स भी है, अरेंजमेंट भी है, और मीनिंग भी सूर्य गर्म है दे रहा है, सेंस भी सही है इसका।
सूरज ठंडा है के बनस्पत सूरज गर्म है, एकदम बिल्कुल सही सेंस है, लेकिन ठंडा है एकदम रॉन्ग सेंस है, इसलिए ये सेंटेंस के श्रेणी में नहीं आता है। सेंटेंस के सारे रूल्स फॉलो कर रहा है, लेकिन एक रूल्स क्या है, सेंस है, वो फॉलो नहीं कर रहा, इसलिए हम उसको हम सेंटेंस के श्रेणी में नहीं रखते। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ सेंटेंस की बात करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो टाइप्स ऑफ सेंटेंस है उसमें पहला है असर्टिव सेंटेंस है। असर्टिव सेंटेंस क्या होता है? That makes statement, जो स्टेटमेंट का बनाता है या स्टेटमेंट जो निर्माण करता है उसे क्या कहते हैं, असर्टिव सेंटेंस कहते हैं। और ये असर्टिव सेंटेंस जो होता है दो तरह का होता है, एक तो अफर्मेटिव होता है, नेगेटिव। स्टेटमेंट भी दो तरह का हो रहा है, यानी असर्टिव सेंटेंस बोलिए या स्टेटमेंट बोलिए। स्टेटमेंट मतलब हिंदी में कथन होता है, और कथन दो तरह का, यानी स्टेटमेंट कुछ भी हम बोलते हैं वो दो तरह का, या तो वह पॉजिटिव स्टेटमेंट होगा या निगेटिव स्टेटमेंट होगा। अगर वह पॉजिटिव स्टेटमेंट हो गया, अगर तो अफर्मेटिव सेंटेंस हो गया, अगर वह निगेटिव स्टेटमेंट हो गया तो समझ जाइए निगेटिव सेंटेंस हो गया। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा। अगर हम पॉजिटिव स्टेटमेंट की बात करें तो एक उदाहरण के तौर पर देखें तो राम it's an Apple, यानी राम क्या खाता है, एक सेब खाता है। This is a positive statement क्योंकि इसमें पॉजिटिव बात कही गई है। लेकिन जब हम ये कहते हैं कि Ram does not eat an apple, मतलब यह कह रहे हैं कि राम आम एक सेब नहीं खाता है, तो इसका मतलब है यहाँ निगेटिव वर्ड यूज किए। अब यहाँ देखिए इस चीज को आपको समझना होगा, हम अगले वीडियो में बताएंगे कि असर्टिव सेंटेंस किस प्रकार यूज किए जाते हैं और निगेटिव सेंटेंस और कितने तरीके से बनाए जाते हैं, तो ये भी हम बात करेंगे। फिलहाल आपको इस वीडियो में ये देखना है कि असर्टिव सेंटेंस के दो वे, दो टाइप होते हैं, एफ एक तो होता है अफर्मेटिव, दूसरा क्या होता है नेगेटिव होता है। और अफर्मेटिव और नेगेटिव के एक एक एग्जाम्पल से हमने आपको समझाने का प्रयास किया। अब अगला हम देख रहे हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस। क्या दिया गया है? इंट्रोगेटिव सेंटेंस दिया है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्या होता है? तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है that is used to ask question, यानी कोई भी क्वेश्चन आस्क पूछने के लिए, हम कहते हैं कि नहीं, प्रश्न पूछने के लिए, जैसे कहते हैं ना कि आर you ready, क्या आप तैयार हैं, आ, तब आप कहते हैं वेयर are you going, जैसे आप कहाँ जा रहे हैं, what is your name, आपको पूछते हैं ना, जो कुछ भी आपसे पूछ रहे हैं, आपका नाम क्या, आप कहाँ जा रहे हैं, आप क्या करते हैं, अगर आपसे कुछ भी पूछ रहे हैं तो इसका मतलब ये क्या इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। और इंट्रोगेटिव सेंटेंस को कैसे पहचाना जाएगा ये सब भी हम आगे चल करके इंट्रोगेटिव सेंटेंस पर वर्क करेंगे। फिलहाल आप ये जान लीजिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस दो तरह के होते हैं, एक तो यस नो टाइप होते हैं और दूसरा डब्ल्यू एच वर्ड टाइप होते हैं। अच्छा, डब्ल्यू एच वर्ड टाइप में बता देते हैं आपको, जैसे वेन आ गया, डब्ल्यू एच वाला वेन हो गया, वेयर हो गया, W H E R E where हो गया, डब्ल्यू एच वाई वाई हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया, हाउ हो गया, एच ओ डब्ल्यू क्या हो गया, हाउ हो गया। उसके बाद क्या हुआ, वेयर, और उसके बाद क्या व्हाट हो गया, उसके बाद हु हो गया। ये सब क्या है, डब्ल्यू एच वर्ड्स है। विच हो गया, हुम हो गया, W H I C H which हो गया, W H O M whom हो गया। इसी तरह से हम आपको बता दें ये सारे डब्ल्यू एच वर्ड है, how many हो गया, हाउ हो गया, ये सारे डब्ल्यू एच वर्ड्स टाइप हैं, सेंटेंस वर्ड्स यूज हैं, वर्ड्स हैं। अगर ये लग जाता है तो और लास्ट में क्वेश्चन वर्ड लग जाता है तो समझ जाइए इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। और अब इंट्रोगेटिव सेंटेंस के विषय में विशेष रूप से नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे। फिलहाल इसमें देखते हैं कि दो तरह के हमने इंट्रोगेटिव सेंटेंस को देखा। इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्या होता है, जिसका यूज हम किसके लिए करते हैं, क्वेश्चन पूछने के लिए करते हैं। और इसमें यस नो टाइप है, जैसे हम कहते हैं कि is he a doctor, तो आप क्या आंसर देंगे, यस में देंगे या नो में। क्या वह एक डॉक्टर है, तो आप ये यही यही बोलेंगे कि या तो वह है या तो नहीं है, हाँ या ना में आंसर देंगे। तो यह इसमें देखिए देख रहे हैं कि पहले हेल्पिंग वर्ब का यूज होता है, उसमें डब्ल्यू एच वर्ड का पहले यूज होता था। तो यस नो टाइप और डब्ल्यू एच वर्ड भी आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ तक आपको समझने में कोई तरह की दिक्कत नहीं आ रही होगी। एक तीसरे टाइप की अगर बात करें सेंटेंस के तीसरे टाइप की अगर बात करें तो सेंटेंस जो होते हैं तीसरे टाइप्स में इंपेरेटिव सेंटेंस होता है। और इंपेरेटिव सेंटेंस सबसे पहला क्वेश्चन बनता है कि इंपेरेटिव सेंटेंस है क्या। अगर इंपेरेटिव सेंटेंस की बात करें तो ये sentence shows that shows instruction instruction advice order command and request की बात करता है। इंस्ट्रक्शन आपने निर्देश देना, एडवाइस माना सलाह देना, ऑर्डर मतलब क्या होता है सलाह, ऑर्डर मतलब होता है आदेश देना, कमांड मतलब भी आदेश देना होता है, एंड रिक्वेस्ट मतलब क्या होता है प्रार्थना करना, किसी चीज़ के लिए प्रार्थना करना। चलिए एक एक सेंटेंस के जरिए हम समझने की कोशिश करते हैं कि आ, किस टाइप के सेंटेंस इसमें आते हैं, यूज होते हैं। इंपेरेटिव सेंटेंस पढ़ रहे हैं और इंपेरेटिव सेंटेंस में आपको बता दिया ऑर्डर, रिक्वेस्ट, एडवाइस, इंस्ट्रक्शन और रिक्वेस्ट कमांड आदि की जो बात जिसमें करते हैं वो क्या होता है, इंपेरेटिव सेंटेंस कहलाता है। एक सेंटेंस क्या है, देखिए हेल्प दी पुअर, क्या है, help the poor, help the poor, help the poor है तो इसका मतलब क्या हुआ, एडवाइस हो गया। क्या हो गया, एडवाइस हो गया। तो हेल्प दी पुअर हम कह रहे हैं कि हेल्प दी पुअर मतलब आप गरीबों की मदद कीजिए, तो एक सलाह दे रहे हैं, आप मदद करिए ना करिए ये तो आप पर निर्भर करता है, लेकिन हमने क्या किया, आपको सलाह देने की कोशिश किया है। तो सलाह दिए हैं तो हेल्प दी पुअर क्या हुआ, एक हम कहते हैं ना कि take medicine twice a day, हम डॉक्टर कहते हैं पेशेंट को take medicine twice a day, मतलब एक दिन में दो बार आपको दवा लेनी चाहिए, सलाह दिया। लेकिन क्या ज़रूरत है कि हम उनकी सलाह को माने, अगर सलाह को मान लेते तो हमारे लिए बेनिफिट होता है, और हम उनकी सलाह को नहीं मानते हैं तो क्या हो जाता है, हमारे लिए वो हानि भी हो जाता है, क्योंकि हमें जिस चीज़ की ज़रूरत है उसके हिसाब से उन्होंने हमको बताया। तो ये चीज़ है, तो इस तरह के सेंटेंस को एडवाइस के अंतर्गत रखते हैं। जैसे अभी क्या है, bring a glass of water, हमने कहा कि bring a glass of water, तो अब क्या करते हैं, एक गिलास पानी लाओ। अगर हिंदी में देखें तो इसका क्या होगा, हिंदी एक गिलास पानी लाओ। तो ये क्या है कि एक ऑर्डर के सेंस में हम बोल रहे हैं, जबकि हम बोल रहे हैं प्लीज कम here, तो प्लीज कम, जैसे ही प्लीज और लग जाता है तो समझ जाइए रिक्वेस्ट हो रहा है, काइंडली लग गया तो रिक्वेस्ट हो रहा है। तो इस तरह के सेंटेंस में हम देख सकते हैं। डायरेक्ट अगर प्लीज लगा हुआ कभी भी किसी सेंटेंस में आ जाए तो समझ जाइए रिक्वेस्ट वाला सेंटेंस है। तो इस तरह से आपने इंपेरेटिव सेंटेंस के विषय में भी जानकारी प्राप्त की। और उसके बाद है चौथा नंबर का है ऑप्टेटिव सेंटेंस। ये ऑप्टेटिव सेंटेंस क्या होता है, ऑप्टेटिव सेंटेंस के विषय में जानते हैं। ऑप्टेटिव सेंटेंस मतलब a sentence that shows wish, desire, prayer and expressed by the optative sentence, है ना जी। ये जो डिजायर है हमारी, जो इच्छा है हमारी, चाहत है, विश है हमारी, जो चाहत है, या फिर क्या कहते हैं प्रेयर, हम जो प्रार्थना करते हैं दूसरे के लिए। जैसे कहते हैं ना कि आप अपने अपने बच्चे को या हम अपने बच्चे को क्या करते हैं, जब क्या कहते हैं जाने लगता है एग्जाम देने के लिए, हम अपने स्टूडेंट्स के विषय में कहते हैं कि नहीं भगवान तुम्हारी मतलब जो है सफलता रखे, आपको सफल बनाए। विश करते हैं किसी के विषय में, wish you a very successful marriage, माने आपकी शादी क्या हो, आ, बहुत अच्छी तरीके से सफल हो, आ, बहुत अच्छी तरीके से हो, आ, मैं विश कर रहा हूँ आपके लिए। तो मे गॉड ब्लेस यू, ये क्या है, विशिंग किया जा रहा है पहला SENTENCE के जरिए। दूसरे क्या है कि हम आशीर्वाद दे रहे हैं, ब्लेस माना आशीर्वाद देना होता है। तो इस तरह के से SENTENCE होते हैं ऑप्टेटिव SENTENCE के अंतर्गत आते हैं। ऑप्टेटिव SENTENCE का मतलब आप समझ में आ गया होगा कि विश है, डिजायर है, प्रेयर है, ईटीसी, ये सारे चीज होंगे, ठीक है। अब अगला अगर हम बात करें एक्सक्लेमेटिव SENTENCE की, नेक्स्ट लास्ट SENTENCE है ये एक्सक्लेमेटिव SENTENCE, यानी इस, इस प्रकार अगर कहें तो कितने टाइप्स के SENTENCE हो गए, पांच टाइप्स के SENTENCE हो गए। एक तो हो गया असर्टिव, दूसरा इंट्रोगेटिव, तीसरा इंपेरेटिव, चौथा ऑप्टेटिव और पांचवा है ये एक्सक्लेमेटरी SENTENCE है। A sentence which express a sudden and intense excitement, admiration, shock and sorrow. यहाँ सौड़ का मतलब क्या हुआ, दुखी होता, शॉक माना झटका लगना, एडमिरेशन माना प्रशंसा करना, एक्साइटमेंट माना उत्तेजित होना। देखते हैं ना कभी कभी क्या हो जाता है कि कुछ भी चीज बात को लेकर के ज़्यादा इंटेंस एक्साइटमेंट हो जाता है, मतलब पूरी इरादे के साथ। यानी यहाँ जो लिखा है SENTENCE which express माना जो क्या करता है, एक्सप्रेस करता है, अपने आप प्रकट करता है, अपने भाव को रखता है, ये सडन मतलब स्ट्रॉन्ग फीलिंग को जो शो करता है तो उसे एक्सक्लेमेटरी। जैसे हम कहते हैं ना कि hey don't touch my phone, मतलब हम उसको कहते हैं हे कह करके, यहाँ इसमें एक्सक्लेमेशन मार्क लगा रहता है। सबसे अच्छी चीज़ क्या है इसमें पहचानने के लिए इस तरह के SENTENCE को, इसमें एक्सक्लेमेशन मार्क लगा रहता है। और ऐसे वर्ड्स यूज किया जाते हैं जैसे लगेगा कि स्ट्रॉन्ग फीलिंग हुई, जैसे हमने आपको चोट लग जाता है कहते हैं ओह, जैसे ओह का आवाज आया तो ओह क्या है, यही एक्सक्लेमेटरी SENTENCE को इंडिकेट करने वाला वो वर्ड्स है। तो hey don't touch my pen, इस तरह का जो है देखते एक्सक्लेमेशन मार्क लगा उसमें। उसके बाद what a boring day, आज कितना बोरिंग डे हो गया, तो इस तरह से यहाँ जो देख रहे हैं एक्सक्लेमेशन मार्क लगा हुआ है, एक्सक्लेमेशन मार्क इस तरह से लगता है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा। इस तरह से आपने पांच टाइप्स के SENTENCE को देखा। अगर आपको इसमें किसी तरह का प्रॉब्लम होता है और आप कहीं प्रॉब्लम फील करते हैं तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया रहता है, व्हाट्सएप नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर, आप डायरेक्ट हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के जरिए या व्हाट्सएप के जरिए या फिर क्या कहते हैं कॉन्टैक्ट नंबर के जरिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिए ताकि हमारे फैमिली में और सारे लोग जुड़ सके। Thank you, thank you for watching this video.
Peace.